को जितने भी अभ्यर्थी इस बार एग्जाम देने वाले हैं Bihar Board से 2024 के 1 फरवरी में, तो उन सभी छात्रों के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। और यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ ये सारे के सारे वायरल टाइप क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर्स के, और लगातार यहाँ से हूबहू प्रश्न देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसलिए वीडियो को सारे जरूर अंत तक देखना, एक एक प्रश्न आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट होगा। और इस वीडियो की मदद से आप लोग को 10 से 15 प्रश्न आसानी से देखने को मिलेंगे हूबहू, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर जरूर कर देना। और इसी तरह से हर एक सब्जेक्ट का आप लोगों को यहाँ पे स्टडी मटेरियल देखने को मिलेंगे। और जैसे आप लोग एग्जाम देकर आओगे यहाँ पे आंसर की भी देखने को मिलेंगे, आप मिला सकते हो कि आपने कितना सही करके आया, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, एक एक प्रश्न फिर से बता रहा हूँ, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का समावेश इस वीडियो में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। और ये सारे क्वेश्चंस आपको इस वेबसाइट की मदद से मिल जाएंगे, star study point dot com, Google पे लिख लेना या फिर लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये वेबसाइट जो है आपको यहाँ पे वायरल टाइप क्वेश्चन जैसे आएगा तो आपको आंसर की भी यहाँ पे देखने को मिलेंगे, तो जाके आप लोग जरूर विजिट करते रहना। यहाँ पे काफ़ी सारे क्वेश्चंस का यहाँ पे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाला गया है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे बायोलॉजी 1 फरवरी में आने वाले क्वेश्चंस को देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को अंत तक सारे देखना और ये चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगे आने वाले एग्जाम्स का क्वेश्चन पेपर आप सभी को यहाँ पे आसानी से देखने को मिल जाए। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन पर कि हार्डी वेनबर्ग सिद्धांत है, Hardy Weinberg principle is as, तो यह किस प्रकार का प्रिंसिपल है? यह एक जीव संख्या में अलील आवृत्ति और उनके लोकस सुस्थिर होते हैं जो कि एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक क्या रहता है, निरंतर होता है। Allele the frequency is a population are stable and is the constant from the generation to next generation, ठीक है ना। तभी इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टू नंबर, अग्रपाद की अस्थियां चमगादड़, चीता और मानव के होते हैं, किस प्रकार का ऑर्गेन है ये? Bones of the four limbs of the bat, cheetahs and the humans are, यानी ये किस प्रकार का एक ऑर्गेन है? तो ये होमोजीनियस ऑर्गेन है, ठीक है ना। तो ए इसका क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। ये सारा homogeneous heterogeneous organ with example से मैंने चैप्टर वाला वीडियो में सारा करवाई हूँ, तो जिसको भी प्रॉब्लम हो रहा है अभी कि मैम क्या बता रही है, तो वो आप लोग उस चैप्टर को डालिए अपने यूट्यूब के सर्च ऑप्शन में और वहाँ से वो चैप्टर आप लोग प्रॉपर वे में उसको समझ सकते हैं। मैंने ऑल चैप्टर का वीडियो भी करवाई हुई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्योंकि जो पहली बार पढ़ रहे होंगे तो उसको तो ऊपर ऊपर से ही जा रहा होगा, ठीक है ना। जो बहुत बार पढ़े होंगे इसके लिए तो अच्छा लगता होगा कि चलिए प्रैक्टिस हो रहा है। चलिए थर्ड क्वेश्चन है, निमोनिया किससे होता है, यानी कि pneumonia is a caused by, तो निमोनिया जो होता है वो स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया के कारण होता है, यानी स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया के कारण होता है, ठीक है ना। तो बी इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर नंबर कि मूलतः जल जात रोग है, यानी कि मेनली वाटर बॉर्न्स डिजीज। तो वाटर बॉर्न्स डिजीज इस तो आप लोग को पता भी होगा। तो वाटर बॉर्न्स डिजीज जो है वो क्या है, हेपेटाइटिस है, यानी पीलिया होता है। ये मलेरिया तो मस्किटो बाइट से होता है, मादा एनोफिलीज से, और फैलेरिया ये तो अलग बीमारी है जिसमें क्या होता है पाँव फूल जाता है, और कैंसर ये तो अलग ही बीमारी है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव, एड्स की पहचान सर्वप्रथम हुई थी, AIDS is the identified the first of all is. तो सबसे पहले जो एड्स का पहचान किया गया था वहाँ कहाँ पे किया गया था, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका यानी यूएसए में किया गया था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाता है संयुक्त राज्य अमेरिका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्स नंबर की साल्मोनेला संबंधित यानी salmonella is associated with, ये भी एक प्रकार का डिजीज है, तो ये क्या चीज़ से रिलेटेड है, ये एक प्रकार का टाइफाइड का टाइप है, ठीक है ना। टाइफाइड भी बहुत सारे टाइप होता है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन नंबर की रासायनिक दृष्टि से एंटीबॉडी होता है यानी केमिकल एंटीबॉडीज आर, तो केमिकल एंटीबॉडीज जो होता है वो प्रोटीन से बना रहता है, तो ये क्या हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एट नंबर, इनमें से कौन वायु प्रदूषण का मुख्य कारक है, which one of the following is a major source of air pollution. तो एयर पॉल्यूशन जो होता है किसके कारण मेजरली होता है, तो ऑल ऑफ these हो जाएगा इसका। देखिए ऑटोमोबाइल्स के कारण भी होता है, इंडस्ट्रीज से भी जो वो एयर यानी कि धुआं जो निकलता है उससे होता है, स्मोक से। उसके बाद बर्निंग कोल यानी जलता हुआ कोयला से ही होता है। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ these हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन नंबर की वह एंजाइम जो ओकाजाकी खंड जोड़ता है, the enzyme which the connected the Okazaki fragments, तो इस प्रकार के एंजाइम को कहा जाता है लाइगेज, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेन नंबर पीसीआर यानी इसका फुल फॉर्म भी पूछता है, पॉलीमर चेन रिएक्शन होता है जो कि किसके लिए आवश्यक है, यानी PCR polymer chain reaction is the necessary for which of the following, तो ये नेसेसरी होता है डीएनए संवर्धन के लिए यानी डीएनए एम्प्लीफिकेशन के लिए, तो बी क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अलेवन नंबर, अलेवन नंबर है सोमोकोलन विभिन्नताएं किसके द्वारा पाया जाता है, somaclonal variation is obtained from which of the following, तो ये पाया जाता है टिश्यू कल्चर के द्वारा यानी ऊतक संवर्धन के द्वारा, तो सी इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्व नंबर की विषाणु मुक्त पौधे किसके द्वारा प्राप्त हो सकते हैं, various free plants can be the produce by, विभ्योजक संवर्धन यानी कि मेरिस्टेमेज कल्चर यानी मेरिस्टेमाइज ऊपर का टिश्यू भी होता है, इसके कारण हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नंबर कि हाइड्रोजन बंधन डीएनए के किन दो अवयवों के बीच रहता है। Hydrogen bonds occurs between which of the following constitute of a DNA. तो हाइड्रोजन डीएनए का जो बाइंडिंग होता है, क्योंकि डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर होता है ना डीएनए का, तो ये कम्प्लीमेंट्री बेस से होता है। तो सी क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन नंबर की इनमें से कौन क्लोनिंग वेक्टर की तरह उपयोग में लाया जाता है। Which of the following is used as a cloning vector. तो क्लोनिंग वेक्टर किसके लिए? एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेसिन्स यानी एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेसिन्स के लिए यूज में लाया जाता है। तो ये इसका राइट आंसर है, ठीक है ना। ये सारा आप लोग को ऑफिशियल मॉडल सेट क्वेश्चन है जिन्होंने हाल फिलहाल में जारी किया था Bihar Board, तो वही क्वेश्चन है आप लोग का। तो इसमें अगर कुछ मिस प्रिंटिंग है तो इसको आप लोग चेक कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन नंबर कि T A Q D N A polymerase enzyme किससे प्राप्त होता है। T A Q D N A polymerase enzyme is obtained from, तो ये थर्मस एक्वेटिक्स के द्वारा होता है। तो ये इस प्रकार से इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन नंबर कि रासायनिक संयोजन या विद्युत संयोजन किसके लिए प्रयुक्त होता है। केमियोफ्यूजन्स और इलेक्ट्रोफ्यूजन्स इज यूज्ड फॉर्म, ये प्लस पेट्रोप्लास्ट संयोजन होता है, यानी पेट्रो प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन होता है, सॉरी पेट्रो नहीं प्रोटोप्लास्ट संयोजन होता है। तो सी इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन नंबर, डीएनए का विलंब कहा जाता है। Isolation of DNA is done by कहा जाता है सी टी ए बी तकनीक द्वारा, by C T A B methods होता है। तो ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन नंबर, इनमें से कौन कैंसर के उपचार में प्रयोग आता है या प्रयोग किया जाता है। Which of the following is used for the treatment of cancer. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एटीन का डी एच जी एच यानी ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए नाइनटीन नंबर, वह एंजाइम जो बार्ली यानी जौ के बीजों में अंकुरण को प्रेरित करता है। The enzyme that the stimulate germination of the barley seed is, इस प्रकार के एंजाइम को कहा जाता है एक्स एमाइलेज। तो ये इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर, पोमैटो किसके बीज का दैहिक संकरण है। Pomato is a hybrid of, sorry यहाँ पे पोमैटो पोटैटो होना चाहिए, चलिए ठीक है, क्वेश्चन ठीक है। तो ट्वेंटी का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आलू एवं मटर, यानी potato and tomato. Next question है ट्वेंटी वन नंबर, डीएनए के थायमिन पिरामिडिन क्षार की जगह आरएनए में कौन सा पिरामिडिन क्षार होता है, यानी pyrimidine base present in RNA in place of thymine of DNA is, तो इसको कहा जाता है ट्वेंटी वन को यूरेसिल, यानी डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी टू नंबर, बीटी कॉटन किसके प्रतिरोधी है? तो बीटी कॉटन जो है वो प्रतिरोधी, बीटी कॉटन इधर असिस्टेंट टू, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कीट यानी इंस्टा इंसेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री नंबर, ह्यूमेलिन शब्द का प्रयोग किसके लिए होता है? Humulin terms is used for, तो ये ह्यूमन इंसुलिन के लिए होता है, तो डी क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर नंबर, पुरुष जनन तंत्र शरीर के इसमें अवस्थित होता है। Male reproductive system situated at the filling the blanks of bodies, तो ये श्रोणी क्षेत्र होता है यानी पेल्विक रीजन होता है, ठीक है ना। तो ये इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव नंबर कि अंडाणु का निषेचन फिलिंग द ब्लैंक्स होता है, the fertilization of ovum takes place. तो अंडाणु का जो निषेचन होता है वो फैलोपियन ट्यूब में होता है, ठीक है ना। तो डी इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी सिक्स नंबर, एक विशेष भूभौगोलिक क्षेत्र में विभिन्न प्रजातियों के विकास का प्रक्रम एक बिंदु से शुरू होता है और अन्य भूभौगोलिक क्षेत्रों तक प्रसारित होने को कहा जाता है। The process of evolution of different species in a given geographical area starting from a point and literally graduating to the other areas of the geography is called. तो इस एरिया को क्या कहा जाता है? एडेप्टिव रेडिएशन कहा जाता है, यानी अनुकूली विकिरण कहा जाता है। तो सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन नंबर, विकास के डार्विनवाद की दो मुख्य संकल्पनाएं, यानी कौन सा थ्योरी था? The two key concept of Darwin's theory of the evolution are, तो इसका टू थ्योरी था natural selection and branching descent, यानी कि प्राकृतिक चरण एवं सार्वजनिक अवरोहण। तो बी इस प्रकार से इसका राइट आंसर है। Next question twenty eight number, Lamarck किस देश के थे, यानी लेमार्क वाज फॉर्म ऑन, तो लेमार्क जो थे वह फ्रांस के रहने वाले थे, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next question twenty nine number, निम्नलिखित रोगों में कौन सा अनुवांशिक रोग है? Which amongst the following is the heredity disease, यानी हेरिडिटी डिजीज होता है जो एक से दूसरे में आ, ये हेरिडिटी से फैलता है, यानी एक वंश से दूसरे वंश में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हीमोफीलिया हो जाएगा, ठीक है ना, तभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नंबर, रिट्रोवायरस का उदाहरण है, यानी the example of the retrovirus. तो रिट्रोवायरस जो एग्जाम्पल है वो एच आई वी का है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी वन नंबर, मानव में हाथी पाँव रोग यानी हाथी की तरह पाँव फूलना निम्नलिखित में से कौन जिम्मेदार होता है? Which among the following is the responsible for the elephantiasis. तो एलिफेंटिस यानी कि एलिफेंट की तरह यानी हाथी की तरह जो पाँव फूल जाता है वह बीमारी होता है विचनेरिया बाइक्रोफाइटा यानी विचनेरिया ब्राइक्रोफाइटा में होता है, तो ए इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू नंबर, निम्न में कौन एक वायु जनित रोग है, यानी which among the following is airborne disease. तो एयर बॉर्न डिजीज जो होता है वो किसके कारण होता है? तो वो निमोनिया होता है, ठीक है ना। वो थोरेक्स में यानी कि सांस नली जो होता है उसमें पॉल्यूटेड एयर के कारण वो क्या होता है, सांस लेने में प्रॉब्लम होता है, ये ज़्यादातर बच्चों में होता है। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री नंबर कि स्त्री जनन तंत्र में कितने अंडाशय होते हैं? How many ovaries found in a female reproductive system. तो यह एक पेड़ होता है यानी एक जोड़ा होता है, तो एक जोड़ा में कितना होता है? दो होता है, दो मिलकर क्या होता है? एक पेड़ बनता है। तो बी क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर नंबर, जर्म कोशिकाएं किस प्रक्रिया के फलस्वरूप शुक्रमा शुक्राणुओं का निर्माण करती है? By which process germ cell the produce sperm. तो इसको कहा जाता है मियोसिस यानी अर्धसूत्री विभाजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty five number, last question है शुक्राणुजनन उत्पन्न करते हैं यानी स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोड्यूस। तो स्पर्मेटोजेनेसिस किस में होता है? स्पर्म में होता है। तो बी इस प्रकार से राइट आंसर हो जाएगा इसका। और ये था इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन। तो हम लोग थर्टी फाइव क्वेश्चन कर लिया है जो कि आप, आप लोग का ऑफिशियल इंटरनेट मॉडल पेपर है, क्योंकि काफ़ी आप लोग के एग्जाम में हेल्प होने वाला है इससे। तो चलिए इसी तरह से और भी सेट लेकर के आएंगे, तब तक इतना प्रैक्टिस करिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, okay.